तो हेलो सो स्वागत आपका टेक जाधा यूटूब चैनल पे दोस्तों आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं पर बहुत सारे मारे भाई वहन जो लोग है न यहाँ पर डर चुके हैं कि हम अपना अधर कार्ड से पैन कार्ड नहीं लिंक पर कर पाएं और डेट भी बित चुका तो आखिर क्या होगा दोस्तों आपको बाताना चाहोगा एक में ऐसा तरीका कि जो अभी भी वर्क कर रहा है ठीक है अनलाइन यादि आप साइट के मदद से जाओगे न तो बिल्कुल नहीं काम कर रहा है साइट क्रेस हो गये क्योंकि इतनी भीड है न साइट पे कि करेस्त ओ जो कि साइट काम ही नहीं कर रहे है तो बात करेंगे हम इस वीडियो में यह अपर प्रोसेस अच्छे से कर के दिखाघूँगा ना कि आप अपना पैंड अदर काड से कैसे लिंक कर पाएगगे क्योंकि बहूत लोग नहीं करेंगे तो हमारा पैंड कार डिसेबल तो फिर हम भविस में कोई पैसा निकालने में प्राबलम होगी या आई टी आर अगरे भरने में प्राबलम होगी या मतलब बैंक अकाउंट से रेट बहुस सारे दिक्कते होगी या या एक हैर का जुरूर्बाना भी लग सकते हैं लिंक करेंगे यदि अब लिंक कर ले ना तभी मेरी वीडियो को लाइक करेगा नहीं तो मत करेगा लेकिन आए उस्टों पहले आप अपनी अपनी मर्जी से यहां पर पूरा प्रोसेस यहां पर अच्छे से समाझ लेजी देख लिजिए और लास्ट में आप बताएगा कि वी इसमेंस के थुरू आपको यहां पर लिंक करना होगा अपना यहां पर जो आपका यहां पर पैन कार्ड है अधर कार्ट से ठीक है तो दूसरे की रिक्वेश्ट और आपसे करूंगा ना यह चैनल पर नहींद चैनल को सब्सक्राइब करेंगा क्यों कि मैं इस तरह सी पैन का का इकान दिखेगा प्लस लिखा हुगा तो आप इस पे क्लिक करेंगे यहां से नंबर मांगा कि किस नंबर पर आपको भेजना है तो जो नंबर सरकारी नंबर इलाट किया गया है वो नंबर है 56 56 78 यहीं सरकारी नंबर इलाट किया गया है इसी नंबर के आपको SMS भेजना है SMS में क्या लिखना आए मैं बता दू SMS भेजने से पहले आपको बता दू कि जो आपकी सीम है न उस सीम में कम से कम 3 रूपया में बैलेंस होना चाहिए तब ही आपका जो नहीं पैन कार्ड अधर कार्ड से लिंक हो पाएगा क्योंकि SMS जाने के पैसे लगता है तो में बैलेंस 3 रूपया होना चाहिए अब आए आप हम देख लेते हैं कि हमको क्या लिखना होगा तो हमको लिखना होगा कैपिटर लेटर में यू आई यू आई डी फिर पी ए यन यही लिखना होगा फिर यहां पे Space देना होगा फिर आपको अपना अधार कार्ड नमबर लिखना होगा तो मैं Example के तोर में आपना अधार कार्ड नमबर लिखना हो ठीक है और आए यहां पे हमने अधार कार्ड नमबर लिख दिया अगर card number लिखने बाद फिर एक space दीजेगा फिर space देने के बाद आपको अपना pen card number लिखना है तो मेरा जो pen card number है अपना pen card number हम लिख देते हैं ठीक है तो pen card number जो आपका होता है न दस अंका होता है ठीक है तो मैं अपना दस रंका है यहां पे जो pen card number है वो भर रहा हूँ ठीक है तो यहां पे मेरा जो pen card number है वो 10 रंका हो चुका है ठीक है अब हमको क्या करना है इसको आप इसमें पे यहां पे click करके send कर देना है इसमें जैसे send करेंगे message आपका चला जाएगा इस number पे और उसके बाद जो आपका आधार कार्ड है ना देखिए message रिसीब हो देखिए यहां पे तीन रूपर चार्ज काट का जैसा मैंने आपसे बोला भी था तीन रूपर चार्ज काट देगा